Press the bell icon on the YouTube app and never miss a
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Jai Hind Reactions पे। तो आज के लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तान की दो मशहूर हस्तियां, पत्रकार Arzoo kazmi जी और दूसरी ओर उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं और खासकर भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पे बहुत ही जबरदस्त नॉलेज रखते हैं। तो इस वीडियो में आप देखेंगे ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
आज हम डिस्कस करेंगे, एक तो पिछले हफ्ते जो कुछ हुआ, चाहे वो इमरान खान के आर्टिकल हो या कुछ भी, इसके अलावा हम बात करेंगे सर मालदीव्स की और आदित्य एक जो सूरज की तरफ भेजा जा रहा है उसके ऊपर भी बात करेंगे।
देखिए आरज़ू, सबसे पहले मालदीव जो है उस पे ना सिर्फ ये सिर्फ एक मालदीव का इशू नहीं है। मैं बताना चाहूंगा कि दर हकीकत इसके पीछे क्या है, इस, इस मालदीव के पीछे क्या है, मॉरिशस के पीछे क्या है, नेपाल के पीछे क्या है, बर्मा के पीछे क्या है, पाकिस्तान के पीछे क्या है। दर हकीकत इसके पीछे करप्शन की स्टोरियां हैं। वो करप्शन कहां से हो रही है? वो चाइना पैसे दे रहा है। आपने देखा होगा वहां पे नए प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़ साहब आए हैं और उन्होंने, वो चाइना के सपोर्टर हैं, एक हफ्ता वो चाइना रहकर आए। फिर मोदी साहब को वो दुबई में मिले साइड लाइंस पे, जब वो वहां पे एनवायरनमेंट की जो जिसमें गए थे, और बार बार इसरार कर रहे हैं कि जी अपनी भारतीय मिलिट्री को यहां से निकाला जाए। मैं वो बताना चाहूंगा कि ये जो अभी रिसेंट वाकया हुआ है इसके पीछे अवामिल क्या है। एक तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि ये मालदीव के 20-20 साल के लौंडे लपाड़े थे जिन्होंने ये वारदात शुरू की। तीन मिनिस्टर थे, बिल्कुल अभी दाढ़ी मूछें भी नहीं उनकी आई, दो तो खवातीन है और एक वो बच्चा सा है हसन रेहान, उसका क्या नाम है, इस तरह का कोई नाम है, मैंने उसको तफसील में देखा, छोटे छोटे बच्चे। कहते हैं जी यूथ मिनिस्ट्री के मिनिस्टर थे। भाई इनको जब मिनिस्ट्रियां या इस तरह के टाइटल देते हो तो इनसे कोई अंगूठे लगवा लो कहीं से चार, या इनको एक दिन की ट्रेनिंग दे दो कि एथिक्स क्या होते हैं। इन्होंने मोहम्मद मोईद यूसुफ की गुड बुक्स में आने के लिए चाइना का जो एजेंडा है उसको प्रमोट करने के लिए इन्होंने कहा है कि चलें जी इस पे हम कैपिटलाइज करते हैं, मोदी साहब जो गए हैं लक्षद्वीप अपने वहां पे बीच पर, तो वहां पे गए, इन्होंने उल्टी सीधी उसको बल्कि रेसिस्ट किस्म की ट्वीटें की जो कि बहुत वायरल हुई। मैं समझता हूं उसका बल्कि फायदा मोदी साहब को हुआ है इलेक्शन में, इलेक्शन का साल चल रहा है और उसमें मोदी साहब को बल्कि उसका फायदा हुआ बहुत। अब इन्होंने एक नेशनल मालदीव का एक एक एम्बेरसमेंट की, दुनिया ने देखा कि कितने इमेच्योर हैं ये। अब मैं थोड़ा सा ये बताना चाहूंगा कि मालदीव हकीकत इसकी है क्या। ये 1968 में आजाद हुआ है, पहले डच कॉलोनी थी, फिर ये ब्रिटिश कॉलोनी बनी और अभी भी कॉलोनी टाइप ही है, वहाँ पे गोरे गाड़ियाँ आते हैं, इन्होंने सर्वे कर रखा है, टूरिज़्म पे चल रहे हैं, गोरे आते हैं तो कहते हैं जी वो 2500 डॉलर स्पेंड करते हैं, भारत बहुत ज़्यादा टूरिस्ट जाते हैं लेकिन वो साढ़े सात सौ डॉलर देते हैं, ये सर्वे है वहाँ का। सेवेंटी परसेंट उनका डेट जो है ओन बाय चाइना। अभी रिसेंटली चाइना ने उनको एक बिलियन डॉलर दिया है मुख्तलिफ़ जजीरों के दरमियान ब्रिज बनाने के लिए और घर बनाने के लिए। वो कहाँ ब्रिज बनेगा, कहाँ घर बनेंगे, वो तो सारा कुछ दुबई जाएगा, लंदन जाएगा, वो वहाँ जाना है। 92 मिलियन डॉलर्स जो है वो हर साल मालदीव चाइना को अपने कर्जे जो वापस देने उसकी शक्ल में देता है, जो उनके टोटल बजट का 10 परसेंट हिस्सा है। चाइना के साथ ये चार सौ इक्यावन, चार सौ बावन मिलियन डॉलर सालाना ट्रेड करते हैं। कोई इतना बड़ी पॉपुलेशन भी नहीं है उनकी। लेकिन आपने देखा होगा थोड़ा वो, आपने देखा उनकी जो लड़कियाँ औरतें हैं सर लपेट के फिर रही हैं, मौलवी साहब जो मोहम्मद मुइज़ साहब हैं वो भी दाढ़ी वाड़ी रख के फिर रहे हैं। माइंडसेट उनका मुझे तो कोई पूरा समझ नहीं आया, लेकिन इस वक्त वो चाइना और टर्की की तरफ़ जो है ज्यादा ज्यादा लीनिंग है। अब जो मैंने आपको बताया कि इस वक्त क्योंकि चाइना के पुर्जे निकल आए हैं, चार पैसे बना लिए उन्होंने, तो वो अब नेपाल में भी घुस के वहाँ पे शरारतें करते हैं, पैसे उनको देने के चक्कर में होते हैं। और आपको देखा है, आपने देखा है एस्टेब्लिशमेंट जो कि ब्यूरोक्रेसी है वो करप्शन हर जगह जहाँ अपॉर्चुनिटी मिलती है वो टांका लगा लेते हैं। यही हालत बर्मा में अंदर, बर्मा के अंदर है, नेपाल के अंदर उन्होंने बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रखी है, कर रहे हैं मुसलसल सियासी पार्टियों को, जो करप्ट सियासतदान उनको पैसे लगाते हैं। तो दर हकीकत ये अपने जो कंट्री, खासकर जिस तरह मालदीव है, पाकिस्तान की तरह अपनी जियोग्राफिक लोकेशन को बेचता है। इंडियन ओशन पर इसका, इसकी लोकेशन है, साउथ ईस्ट, साउथ वेस्ट है इसकी लोकेशन भारत से। और क्योंकि इस वक्त आप, आपको साउथ चाइना सी के अंदर जब से ताइवान का इशू बन रखा है तो इन, इन, इनको भी, इनका भी ख्याल आया कि क्यों ना हम अपनी लोकेशन बेचें, तो ये भी चाइना में अगला श्रीलंका बनने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब इस पे करना क्या चाहिए था भारत को मेरी नजर में, एक तो इग्नोर करना चाहिए क्योंकि मालदीव का तो इतना बड़ा स्टैचर ही नहीं है, बल्कि इसका स्टैचर बड़ा कर देंगे, इसको रिस्पॉन्ड देंगे। दूसरी, वहाँ पे मिलिट्री बार बार ये शोर करते हैं कि मिलिट्री अपनी निकाल दें, ये इनको पता नहीं है कि मिलिट्री है क्या। भारत की मिलिट्री ज्यादातर हेलीकॉप्टर पायलट है और आरजू वो इमरजेंसी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, मेडिकल। इनके पास अपने तो हालात खराब हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। और दूसरी भी जो कुछ थोड़े बहुत जो दूसरे फौजी और नेवी के लोग हैं वो इनको ट्रेनिंग देने के लिए वहाँ पे मौजूद है, ज्यादा नहीं है, सौ डेढ़ सौ लोग हैं वहाँ।
भारत को ये चाहिए कि वो अपने लोगों को वापस बुला लें और इनको कहें भाई अगर आपने हम किसी आ, हमारी प्राइवेट कंपनी के साथ आप डील बना लें, अगर आपको पायलट चाहिए तो हम तनख्वाह पे भेजेंगे, आप उनको हायर कर लें। तो इनको अकल टकाने आ जाएगी और इन चीजों के बगैर वहाँ पे ना कोई वेस्टर्न टूरिस्ट जाएगा जो जिनको पता होगा कि वहाँ पे अगर हार्ट अटैक हो गया तो क्या बनेगा। तो ये देखा जाए तो ये इसको आ, इसको इस, इस तरीके से हैंडल करना चाहिए कि इनको इनको लाइमलाइट में ना लाया जाए, इग्नोर किया जाए। लेकिन आज इन्होंने किया है कि उन तीन मिनिस्टरों को सस्पेंड तो कर दिया है, लेकिन अब देखें उनको रिमूव करते हैं कि नहीं करते। लेकिन वो जो प्रेसिडेंट वहाँ पे जो नई रजीम आई है, दे आर एंटी इंडिया, और ये ट्रेंड जो है नेपाल में भी देखा गया है। गोरखा जो ज्वाइन करते थे वो भी रोक लिए उन्होंने, जो इंडियन आर्मी ज्वाइन करते थे वो अपने मसल फ्लेक्स वो भी करते हैं, जब चाइना से अच्छे पैसे मिल जाते हैं तो भारत को आँखें दिखाते हैं। हालाँकि लैंड लॉक कंट्री है, भारत के बगैर ट्रेड का उनका गुजारा नहीं है, बहुत मुश्किल है। लेकिन देखें वो जिस तरह मैंने बताया कि करप्ट ब्यूरोक्रेसी और करप्ट जो पॉलिटिशियन होते हैं वो बड़ी जल्दी नेशनल इंटरेस्ट को बेच देते हैं, सौदा कर देते हैं। ये सूरत हाल मालदीव की थी। अब उससे आगे जब चलें बात करें हम के आदित्य एल वन क्या है। आदित्य चार महीने का फासला, चार महीने का फासला पंद्रह लाख किलोमीटर तय करके सूरज के ऑर्बिट में पहुँच गया उसके आसपास। उस ऑर्बिट में वो दो साल रहेगा और सूरज की जो एनर्जी वहाँ से सूरज रिलीज करता है उसका डाटा दो साल कलेक्ट करेगा। मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ भारत को, मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि दुनिया का चौथा कंट्री है जो वहाँ इस पोजीशन पर पहुँचा है। इसका जो एल वन है उसको लैग्रेंज पॉइंट कहा जाता है, जिसकी वजह से उसको एल वन कहा जाता है। अब मैं जो उस पर बात करना चाह रहा था कि ये दूसरी मुबारकबाद है जो भारत को बनती है तकरीबन हफ्ते दस दिन के अंदर। पहली क्या थी, जो आईएनएस चेन्नई ने रेड सी के अंदर ऑपरेशन किया था, तो वहाँ से उन्होंने जो लेला, वो जो लेला नॉर्फक जो लेला नॉर्फक जो जहाज कजाकों ने वहाँ से हाईजैक कर लिया था उसको छुड़ाया था। तो मैं ये समझता हूँ कि दूसरा इंटरनेशनल लेवल का दूसरी मुबारकबाद है इनकी। वहाँ बताने वाली बात यह है कि रेड सी के अंदर अमेरिका जो कि समझता है कि दुनिया की वाहिद सुपर पावर हूँ, उनके तीन शिप हैं, भारत के चार शिप हैं। और एल वन का जाना, ये आदित्य एल वन और उसके बाद ये जो मैं पहले आपसे बात कर रहा था आईएनएस चेन्नई, पहला ऐसा कैरियर है जो भारत के अंदर बना है। ये दो चीजें अगर मुझसे पूछें तो भारत को अमेरिका से या तो आगे लेके जा रही हैं या एटलीस्ट अमेरिका के बराबर लेके आ रही हैं as a status of super power.
मैं उसका ज़िक्र तो नहीं करना चाहता लेकिन फिर बात आ जाती है अल्टीमेटली। देखिए आरज़ू आप पे और मुझ पे दो चीज़ें मुसलसल लगती हैं। मैं बात तो उसको कंपैरिजन पाकिस्तान के साथ तो नहीं करना चाहता लेकिन आप जैसे और मुझ जैसे दो लोगों को अगर भारत की बात करें तो कुछ लोग कह देते हैं ये रा के एजेंट है और कुछ लौंडे लपाड़े कह देते हैं ये आईएसआई के एजेंट है।
हुँ। सर बहुत कहते हैं।
और तो इनके कहने से क्या फ़र्क पड़ता है? ना तो भारत का किसी का ट्रेड ट्रेडमार्क है और ना ही किसी को पता है कि हमारा इसमें क्या गेन है क्या गेन नहीं है। अब मैं बताना चाहूँगा कि मैं क्यों इन दो चीज़ों की मुबारकबाद क्यों दी है। वो मुबारकबाद इसलिए दी है कि भारत को बड़ा अरसा फॉरेन इन्वेडर्स ने सुप्रेस करके रखा। फॉरेनर फॉरेन इन्वेडर कौन थे? वो अपने पठान भाई थे, अफगानी थे, कोई टर्कश थे, कोई इधर के जो जो फारग होता था इधर आके कब्जा कर लेता था वो।
हुँ।
जिसको दुनिया में कोई काम नहीं होता था वो यहाँ आ जाता था। जो आवारा लोग थे इधर उधर के वो सारे कब्जा करके बैठ जाते फिर आपस में लड़ते थे जानवरों की तरह, अपने भाइयों को मारते थे, अपने बापों को मारते थे, हर गलत काम करते थे, लबादा कपड़े ऊपर इस्लाम के डाल देते थे।
बिल्कुल।
आपको इतला अर्ज है कि जितने यहाँ पे मेजोरिटी मेजोरिटी आप जितने मुगल एम्परर थे सारे वाइन पीते थे। इस्लाम में चार शादियाँ, मैं तो उसके भी हक में नहीं हूँ। चार शादियाँ जायज़ हैं, सौ सौ लड़कियाँ इनके हरम के अंदर होती थी।
जी। हुँ।
ये जो हमारे ओप्रेसर थे यहाँ पे, ये लुटेरे आते थे, सौ सौ लड़कियाँ इनके हरम के अंदर होती थी, लौंडियाँ इनकी। कहने को नाम इनके मुसलमानों के थे। बाब तो तुगले बाबरी बाबरी किताब लिखी थी बाबर साहब ने, तो उसमें उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया था। उन्होंने कहा था कि मुझे एक वाइन की बाटल मिल जाए, थोड़ा सा गोश्त मिल जाए और शाहजहां का वो जो पता नहीं शाहजहां थी या कौन थी, उसका मुझे दीदार मिल जाया करे, मुझे दुनिया में चाहिए कुछ। वाह भाई वाह।
हुँ।
और कहते मैंने हमने इस्लाम की खिदमत की है, टोपियाँ सी सी के गुजारा करते थे, हाथ से कहते कुरान लिखते थे। ये ये जो मेरे जिस मुल्क में मैं पैदा हुआ हूं, बचपन से मुझे ये सिखाया जाता था इनके नाम बता बता के कि ये हाथ से कुरान लिख कर देते थे तो इससे इसकी आमदन से गुजारा करते थे, लेकिन हरम के अंदर सौ सौ औरतें थी इनकी और वाइन भी पीते थे।
हाँ।
मुबारकबाद इसलिए दी है कि उनके ऑपरेशन के बाद, उनकी ज्यादतियों के बाद, फिर ब्रिटिशों के बाद, आज अगर इस लोकल लैंड के लोग, चाहे वो आईएनएस चेन्नई के जरिए रेड सी में जा रहे हैं, चाहे आदित्य एल वन को लेके जा रहे हैं, मुझे खुशी है।
हुँ।
मुझे इस बात की है कि आज वो दुनिया से इंतकाम लेने के काबिल हो रहे हैं।
बिल्कुल।
पहला जो चंद्रयान गया था, मैं उस पे तो खुश था ही था, लेकिन मुझे मेरी खुशी ज्यादा इसलिए हो गई थी कि वहाँ ले जाने वाले का नाम सोमनाथ था।
मेरी सोमनाथ के साथ।
बिल्कुल। हम्म।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह आरज़ू काज़मी जी के सवाल और साजिद तरार साहब का पॉजिटिव एनालिसिस और खासकर भारत के बारे में उनके विचार आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो सबसे पहले हर एक भारतवासी को शुभकामनाएं और बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि भारत का जो सन मिशन है आदित्य एल वन वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। ये हर भारतवासी के लिए एक गर्व की बात है। और दूसरी ओर आपने देखा कि कैसे मालदीव्स अब अपने घुटनों पे आ गया है। भारत से पंगा लेके मालदीव्स को अपनी नानी याद आ गई है। अब दोबारा मालदीव्स के मंत्री भारत या भारत के प्रधानमंत्री या भारतीय लोगों के बारे में कुछ कहने की मजाल नहीं करेंगे। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। इस वीडियो के बारे में जो भी आपके विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।